दूसरे चरण के चुनाव प्रचार के आखिरी दिन PM Modi ने कन्नौज के तिरवा में एक जनसभा को संबोधित किया। कन्नौज में तीसरे चरण में मतदान होना है। इत्र की नगरी में पहुंचे पीएम ने अपने भाषण में यहां के इत्र का भी जिक्र किया।
कन्नौज की आबो हवा में इत्र की खुशबू तो होती ही है, लेकिन साथ साथ यहां के लोगों के परिश्रम की सुगंध भी होती है। आप लोगों का विकास हो, इस क्षेत्र का विकास हो, निरंतर विकास हो।
वहीं PM Modi ने एक बार फिर से एस पी और कांग्रेस पर तंज कसते हुए कहा कि दो परिवार के लोगों को जीत के सपने दिखने बंद हो गए।
घोर परिवारवादियों को सपने दिखना बंद हो गए हैं। पता है क्यों? इसलिए कि उनकी नींद हराम हो गई है। वो लोग सोच रहे थे कि जातिवाद फैलाकर, संप्रदायवाद फैलाकर वोटों को बांट देंगे, लेकिन मुझे खुशी है कि यूपी के लोग माफियावादियों, दंगावादियों के खिलाफ एकजुट होकर वोट कर रहे हैं।
इस दौरान PM Modi एस पी शासन के गुंडाराज को भी जनता को याद दिलाना नहीं भूले।
योगी जी के नेतृत्व में यूपी ने जिस प्रकार दंगों को रोका है, हमें उसे स्थायी स्वरूप देना है। दोबारा ऐसी हरकतों को उत्तर प्रदेश में पनपने नहीं देना है।
PM Modi यह भी बताना नहीं भूले कि गुंडों और बदमाशों का इलाज केवल बीजेपी के पास ही है।
उत्तर प्रदेश आज कानून के राज को सबसे बड़ी प्राथमिकता दे रहा है। यूपी का सामान्य से सामान्य मतदाता भी समझ रहा है कि दंगाइयों और गुंडे बदमाशों के इलाज की दवा सिर्फ और सिर्फ भाजपा के सरकार के ही पास है।
इसके अलावा पीएम ने जनता से मतदान करने की अपील भी की। साथ ही उन्होंने यह भी बता दिया कि आएगी तो बीजेपी ही।
मैं आपसे एक बात कहूंगा, यूपी में लड़ाई इस बात की नहीं है कि किसकी सरकार बनेगी या किसकी सरकार नहीं बनेगी। पूरा यूपी जानता है पूरा देश जानता है कि आएगी तो भाजपा ही।
PM Modi यूपी विधानसभा चुनाव की धुरी बन गए हैं। CM Yogi से लेकर प्रत्याशी तक मोदी के नाम पर वोट मांग रहे हैं और इसीलिए आने वाले दिनों में प्रधानमंत्री मोदी यूपी में ताबड़तोड़ रैलियां करने वाले हैं। Team news state.
और इस मुकाबले में भी आगे निकलना है, इसलिए भाजपा समर्थकों के लिए भी एक एक वोट की अहमियत है। योगी जी आज फ्रंट फुट पर जो मोर्चा संभाले हैं तो उसके पीछे भी आपके आपके एक एक वोट की ताकत है, आपके समर्थन की ताकत है। हमें मिलकर इस ताकत को और बढ़ाना है।